Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ का the mughal empire, लेकिन उससे पहले जरा मोटू लाल के क्लास में चलते हैं।
हम्म, अरे मोटू लाल, मैं तो आगरा गया था छुट्टी के दिन घूमने के लिए। मैंने बहुत ही सुंदर ताजमहल देखा। तुम्हें पता है ताजमहल को किसने बनाया है?
ये बात तो मुझे नहीं पता, चलो मन्नू भैया से मिलके पूछते हैं। ताजमहल ही नहीं, ऐसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो हम इस चैप्टर के अंदर जानेंगे। हम कोशिश करेंगे सारे के सारे टॉपिक्स बुक से कवर करने की और शुरू करते हैं इस चैप्टर को। From the later half of the sixteen century जो Mughals थे उनका किंगडम एक्सपेंड होता गया। अब ये Mughals कौन थे? ये Mughals उस टाइम इंडिया के ऊपर रूल किया करते थे। तो इनका जो किंगडम था, यानी कि जो इनका साम्राज्य था, ये आगरा से दिल्ली तक एक्सपेंड हुआ। फिर देखते ही देखते 17th century तक जो Mughals थे इन्होंने एक ह्यूज एम्पायर क्रिएट कर लिया था जो लगभग सारे के सारे सब कॉन्टिनेंट को कंट्रोल कर रहा था। अब ये सब कॉन्टिनेंट क्या है? देखो, ये इतने पुराने ज़माने की बात हो रही है कि जब इंडिया फॉर्म ही नहीं हुआ था। तो उससे पहले जब इंडिया फॉर्म नहीं हुआ था उससे पहले सब कॉन्टिनेंट बोलते थे हम लोग इंडिया को, पाकिस्तान को और बांग्लादेश को। इन तीनों जगहों को मिलाकर क्या बोलते थे हम लोग? सब कॉन्टिनेंट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो रेड वाला पूरा रीजन है इस पर Mughals रूल किया करते थे। सोचो कितनी सारी जगह है जहाँ पर Mughals रूल कर रहे हैं। तो जो Mughals थे इन्होंने काफ़ी अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन बनाया, मतलब कि काफ़ी अच्छा जो पूरा कामकाज करने का तरीका था वो सारा बहुत अच्छा बनाया। किस तरीके से गवर्न करना चाहिए, लोगों पर राज करना चाहिए, ये चीज़ उन्होंने बहुत अच्छे से मेंटेन करी। इसी वजह से बहुत सारे सालों तक वो रूल करते रहे। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के Notes, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। Subscribe के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूँ। भैया लेकिन ये Mughals थे कौन? पुराने जमाने में दो ग्रेट रूलर्स हुआ करते थे, एक थे चंगेज खान और दूसरे थे तैमूर। जो Mughals हैं वो इन्हीं के परिवार से आते हैं।
लेकिन ये जो Mughals हैं, इन्होंने इतना बड़ा एम्पायर बनाया कैसे? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है मोटू लाल तुमने। ये जो इतना बड़ा mughal empire है, इसको क्रिएट करने में Mughals को बहुत सारा समय लग गया था। ये आप जो पूरा एम्पायर देख रहे हो, इसमें बीच-बीच में ब्लैक डॉट देख रहे हो, यहाँ पर पुराने ज़माने में राजा लोग रूल किया करते थे। तो Mughals को उन राजाओं को हराना पड़ा। जब उनको हराया तो जो भी उनका साम्राज्य था, मतलब जो भी उनका राज्य था, उसको Mughals ने हड़प लिया, अपने कब्जे में ले लिया। तब जाकर Mughals इतना बड़ा एम्पायर बना पाए। अब हम पढ़ते हैं फर्स्ट मुगल एम्परर के बारे में, जो थे बाबर। जो बाबर थे उन्होंने रूल करा था as a first Mughal emperor till 1526 to 1530। अब ये जो एम्परर है इसका मतलब क्या होता है? एम्परर का मतलब होता है राजाओं का भी राजा, वो पर्सन जो कि राजाओं के ऊपर भी रूल करता है। मतलब जो बात बाबर ने कह दी एज अ एम्परर, वो सारे राजाओं को माननी पड़ेगी। अरे भैया ये तो बिल्कुल प्रिंसिपल मैम की तरह हुआ ना, जो बात प्रिंसिपल मैम ने कह दी वो बात सारे टीचर्स को माननी पड़ती है। 1494 के अंदर जो बाबर थे वो सिर्फ 12 साल के थे, तब उन्हें एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है, वो थी फिरगाना का राजा बनना, यानी कि रूलर बनना। अब रूलर तो वो बन गए थे सिर्फ 12 साल की उम्र में। अब इस चीज़ को बुक में कैसे लिखा है, succeeded to the throne. Throne का मतलब क्या होता है, वो वाली चेयर जहां पर राजा बैठता है। तो उन्हें उस चेयर पे बैठने का मौका मिला था only when he was 12 year old. मतलब अब वो 12 साल में लोगों को रूल करेंगे। 1526 के अंदर इन्होंने जो दिल्ली के अंदर सुल्तान थे इब्राहिम लोदी, उन्हें हरा दिया। कहाँ पर? पानीपत में एक वॉर हुई थी वहां पर, और दिल्ली को कैप्चर कर लिया और आगरा को भी। अब कैप्चर करने का मतलब क्या है? कैप्चर करने का मतलब यह है कि अब ये दिल्ली और आगरा के ऊपर कंट्रोल करेंगे। 1527 के अंदर उन्होंने राणा सांगा, जो कि राजपूत रूलर थे और जो उनके कुछ साथी थे राणा सांगा के, उन्हें हरा कर उधर भी कब्जा जमा लिया। 1528 के अंदर इन्होंने राजपूत को डिफीट करा एट चंदेरी और अपना कंट्रोल बना लिया over Agra and Delhi before his death. अपने मरने से पहले उन्होंने आगरा और दिल्ली को अपने कंट्रोल में ले लिया था। अब बात करते हैं हुमायूं की। हुमायूं जिन्होंने एज अ एम्परर रूल करा टिल 1532 1540 और उसके बाद 1555 से 1556 तक। लेकिन ये 1540 से लेके 1555 मतलब 15 इयर्स तक कहाँ चले गए थे? कहीं नहीं गए थे। इन्हें शेर खान ने हरा दिया था और शेर खान ने कैप्चर कर ली थी इनकी सारी जगह को।
1539 में शेर खान ने इन्हें चौसा के अंदर एक वॉर हुई थी, वहां पर हरा दिया था। कन्नौज के अंदर फिर इन्हें फोर्स करा जाता है कि भाई भाग जाओ हुमायूं यहाँ से, नहीं तो मार दिए जाओगे। हुमायूं फटाफट कट लेते हैं वहां से, भाग लेते हैं और कहां पर जाते हैं? ईरान के अंदर। फिर 15 इयर्स बाद यानी कि 1555 के अंदर अपनी आर्मी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करके, अपने आप को और ज़्यादा पावरफुल बनाकर दिल्ली को दोबारा से रिकैप्चर कर लेते हैं, दोबारा से दिल्ली के ऊपर अपना कब्जा जमा लेते हैं। लेकिन अगले ही साल एक बिल्डिंग के अंदर एक्सीडेंट होता है जहां पर हुमायूं प्रेजेंट होते हैं और उनकी डेथ हो जाती है उस बिल्डिंग के अंदर। अब बात करते हैं अकबर की। अरे भैया, मैंने तो मूवी भी देखी है जोधा अकबर, क्या ये वही वाले अकबर हैं? हाँ हाँ मोटू लाल, बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन क्या तुम किसी तेरह साल के बच्चे को जानते हो और वो क्या करता है? अरे भैया कैसी बात कर रहे हो, किसी भी बच्चे को जानने की ज़रूरत क्या है? मेरा भाई है तो सही, चौबीस घंटे फ्री फायर और इंस्टाग्राम चलाता रहता है। मम्मी पापा उसे डांटते रहते हैं कि पढ़ ले पढ़ ले, पढ़ता ही नहीं है। अपने भाई को अकबर के बारे में पढ़ाना, जब अकबर तेरह साल के थे तब वो एम्परर बन गए थे। तेरह साल के होने के कारण अकबर सारे डिसीजन खुद नहीं ले पाते थे, तो उन्हें हेल्प की ज़रूरत पड़ती थी। जो पर्सन उनकी हेल्प करता था रूल करने में उसे बोलते थे रीजेंट। अब ये जो रीजेंट था ना अकबर का, इसका नाम था बेराम खान। अकबर जब थोड़े से बड़े हुए 1570 के अंदर स्पेसिफिकली इन्होंने बेराम खान को बोल दिया कि अब तो मैं बड़ा हो गया, अब मैं सारे डिसीजन खुद ले सकता हूं। तो ये इंडिपेंडेंट बन गए अपने रीजेंट के, जिसका नाम था बेराम खान। अकबर ने फिर डिसाइड करा कि मैं बहुत सारी जगह रूल करने वाला हूं, तो उन्होंने बहुत सारे मिलिट्री कैंपेन्स करे अगेंस्ट सूरीज, अफगान्स और जो नेबरिंग किंगडम्स थे मालवा और गोंडवाना के, वहां पर भी। अकबर का जो हाफ ब्रदर था मिर्ज़ा हकीम, वो भी अकबर के खिलाफ आवाज़ उठा रहा था, तो उसकी आवाज़ दबाने के लिए भी अकबर ने उसके अगेंस्ट भी आर्मी का अटैक कर दिया। इन 1568 जो सिसोदिया कैपिटल था चित्तौड़ का, उसे अकबर ने सीज कर लिया था, मतलब उसके ऊपर कब्जा जमा लिया था। और 1569 के अंदर रणथंभौर पे कब्जा जमा लिया था। ड्यूरिंग 1570 टू 1585 बहुत सारे ऐसे ही मिलिट्री कैंपेन्स अकबर करता गया। गुजरात, मतलब कि प्रेजेंटली जहां पर आज गुजरात है, उस जमाने में तो था ही नहीं कुछ भी, इंडिया वगैरह ही फॉर्म नहीं हुआ था। तो जो जगह अभी गुजरात की है वहां पर अकबर गया और वहां पर जाकर भी मिलिट्री अटैक्स करे और वहां पर भी रूल अपना जमा लिया।
ईस्ट बिहार के अंदर, बंगाल के अंदर और उड़ीसा के अंदर भी अकबर ने अपना रूल जमा लिया। ड्यूरिंग 1585 टू 1605 बहुत सारे कैंपेन्स लॉन्च करे गए नॉर्थ वेस्ट के अंदर, जहां पर कंधार जो था उसे सीज कर लिया गया था फ्रॉम सफाविद्स, और जो कश्मीर था उसे एनेक्स कर लिया गया था, मतलब कि कश्मीर पे भी अकबर ने अपना कब्जा जमा लिया था। उस समय कश्मीर के ऊपर जो उनका हाफ ब्रदर था अकबर का, मिर्ज़ा हकीम, एक तरीके से वो रूल किया करता था, लेकिन उसकी डेथ हो गई थी तो अकबर ने बिल्कुल भी मौका नहीं गंवाया और अपना जो पूरे आर्मी थी वो भेजकर उस जगह पर भी कब्जा कर लिया। डेक्कन के अंदर भी अकबर ने बहुत सारे कैंपेन्स की शुरुआत करी। बिरार जो था वहाँ पर भी अकबर ने अपना कब्जा जमाया और अहम, अहमदनगर के और भी बहुत सारे पार्ट थे जहां पर अकबर ने अपना कब्जा जमाया। तो आप देख सकते हो कि अकबर जो थे वो एक बहुत इन्फ्लुएंशियल लीडर थे, बहुत सारी जगह उन्होंने अपना कब्जा जमाया था, बहुत सारी जगह की जंगें उन्होंने जीती थी। अब बात करते हैं जहांगीर की। 1605 से लेके 1627 तक इन्होंने रूल करा। जो सिसोदिया रूलर्स थे मेवाड़ के अमर सिंह, उन्होंने मुगल सर्विस को एक्सेप्ट कर लिया। अब ये मुगल सर्विस क्या है? देखो, जो ये Mughals थे ना, ये क्या करते थे, जंग करने से पहले, किसी भी राजा से पहले उसके आगे ऑप्शन रख देते थे कि या तो तुम हमारी सारी बातें मान लो, अगर हमारी बात नहीं मानोगे तो हम तुमसे जंग करने के लिए आएंगे और तुम्हारी ज़मीन पर अपना कब्जा जमा लेंगे। भैया बिल्कुल सेम ऐसे ही हमारी मैथ्स वाली मैम बिहेव करती हैं, बोलती हैं ढंग से मैथ्स पढ़ लो नहीं तो तुम्हारा गेम्स पीरियड ले लूंगी। तो मेवाड़ के जो रूलर थे अमर सिंह, उन्होंने एक्सेप्ट कर ली थी मुगल सर्विस। उन्होंने बोला कि हाँ ठीक है, अब जो भी Mughals हैं हम उनकी बात मान लेंगे। जहांगीर थे, उन्होंने भी बहुत सारे मिलिट्री कैंपेन्स लॉन्च करे, मतलब कि हमले करे सिख्स के ऊपर, अहोम्स के ऊपर और अहमदनगर के अंदर कुछ जगह थी वहाँ पर भी। कुछ में तो ये सक्सेसफुल रहे, लेकिन ज़्यादातर में ये अनसक्सेसफुल रहे। अब बात करेंगे शाहजहां की। इन्होंने 1627 से 1658 तक रूल करा। शाहजहां ने ही बनवाया था ताजमहल। अब जो शाहजहां थे ना, इन्होंने कंटिन्यू करे अपने मिलिट्री कैंपेन्स डेक्कन वाले एरिया में। अब मिलिट्री कैंपेन्स मतलब अपनी जंग ये कंटिन्यू रखते हैं और ज़्यादा अपने एम्पायर को बड़ा करने की कोशिश करते हैं, अपना साम्राज्य और बड़ा करने की कोशिश करते हैं। जो अफगान नोबल खान जहान लोदी थे वो इनके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, रिबेल करते हैं, लेकिन उनको भी शाहजहां हरा देते हैं। इनकी आर्मी बहुत पावरफुल थी। जो बुंदेलास थे ये उन्हें भी डिफीट कर देते हैं और जो ओरिचा नाम की जगह है वो उसको सीज कर लेते हैं, अपने कब्जे में ले लेते हैं। नॉर्थ वेस्ट के अंदर बहुत सारे कैंपेन्स जो थे बलक लोग जो कर रहे थे, मतलब कि जो लोग आवाज़ उठा रहे थे बलक के शाहजहां के अगेंस्ट, उनके खिलाफ भी अपनी आर्मी को भेजते हैं और हरा देते हैं। तो बलक नाम की जो जगह थी उसके ऊपर भी ये कब्जा जमा लेते हैं और उज़्बेक से इस जगह को छीन लेते हैं क्योंकि उज़्बेग्स अनसक्सेसफुल थे। एंड खानदार नाम की जो जगह थी उसको भी ये लोग हार जाते हैं और इसके ऊपर भी दोबारा से शाहजहां की टीम यानी कि Mughals कब्जा जमा लेते हैं सफाविद्स के अंदर। इन 1632 अहमदनगर जो था उसे फाइनली ये लोग एनेक्स कर लेते हैं, अपने कब्जे में ले लेते हैं। और जो बीजापुर था वहाँ पर भी एक तरीके से ये लोग अपना कब्जा जमा लेते हैं। अब ध्यान देना, शाहजहां के बाद कौन बने रूलर? औरंगजेब, 1658 से 1707 तक। लेकिन ये रूलर बने तो मतलब कि, अ, शाहजहां की डेथ हो गई होगी? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। जो औरंगजेब थे उन्हें रूलर बनने की इतनी जल्दी थी, उन्होंने बोला कि मुझे इतना जल्दी एम्परर बनना है कि इन्होंने अपने फादर यानी कि शाहजहां को जेल में डाल दिया कि पापा आप जाओ जेल में और अब मैं राजा बनूंगा। अपने भाइयों को भी मार दिया कि गलती से कोई भी इनका भाई ये ना बोल दे कि अब हम राजा बनेंगे, उनको भी मार दिया, पापा को जेल में डाल दिया और खुद क्या बन गए ये एम्परर। नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो अहोम्स थे इन्हो-, इन्होंने उन्हें भी हरा दिया 1663 के अंदर। लेकिन रिबेल करा दोबारा से अहोम्स ने इन 1680s में, मतलब कि जो अहोम्स थे वो दोबारा से अपनी आवाज़ उठाते हैं, बोलते हैं कि नहीं हम औरंगजेब के अंडर नहीं रहेंगे। नॉर्थ वेस्ट के अंदर जो यूसुफ ज़ाय थे और जो सिख्स थे, यहाँ पर इन्होंने सिख्स और यूसुफ ज़ाय के अगेंस्ट भी बहुत सारी आर्मी भेजी, लेकिन जो, अ, लड़ाई थी वो काफ़ी ज़्यादा टेम्पररी सक्सेसफुल रही थी, मतलब कि वो लड़ाई बिल्कुल सक्सेसफुल नहीं रही थी। कई जगह तो ये जीत रहे थे, कई जगह ये हार रहे थे। अब काफ़ी इंटरेस्टिंग बात करते हैं मराठा शिफ्टन जिनका नाम था शिवाजी। अब ये शिवाजी के ऊपर पूरी मूवी भी बनी हुई है। ये जो शिवाजी थे ना, इन्होंने डिक्लेयर करा कि मैं किसी भी राजा के अंडर काम नहीं करने वाला, मैं एक इंडिपेंडेंट किंग हूं। तो जो Mughals थे उन्हें गुस्सा आ गई, मतलब कि स्पेशली किसको गुस्सा आई? औरंगजेब को। औरंगजेब ने बोला अरे ये कैसे बोल सकता है ये शिवाजी कि ये मेरे अंडर काम नहीं करेगा, चलो इसके ऊपर हमला करते हैं। तो बीजापुर जो थी उसे एनेक्स कर लिया था Mughals ने 1685 के अंदर, और जो गोलकोंडा जगह थी उसे 1687 के अंदर एनेक्स कर लिया था। लेकिन औरंगजेब को जब शिवाजी के बारे में पता चलता है तो 1698 के अंदर औरंगजेब पर्सनली अपने कैंपेन्स को मैनेज करते हैं, अपनी आर्मी को खुद से देखते हैं और बोलते हैं कि इस शिवाजी को तो हराना ही हराना है। तो मराठास के अगेंस्ट इन्होंने आवाज़ उठा ली थी, औरंगजेब ने ठान ली थी इन्हें हराने की।
लेकिन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। अब जो औरंगजेब थे वो तो बिजी थे किससे लड़ने में, शिवाजी से। इसी समय नॉर्थ इंडिया के अंदर जो सिख्स थे, जाट्स थे और सतनामी थे, इन लोगों ने भी आवाज़ उठाई, बोला कि हम क्यों औरंगजेब के अंडर काम करें, हम भी औरंगजेब के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। तो जो नॉर्थ ईस्ट रीजन था अहोम्स का, वहाँ पर इन लोगों ने हमला करना शुरू कर दिया और बोला कि अब हम औरंगजेब के अंडर काम नहीं करेंगे। औरंगजेब की डेथ हो जाती है और उसके बाद उनके जो बच्चे होते हैं उन सब में लड़ाई होने लगती है कि हम राजा बनेंगे, हम राजा बनेंगे। तो इसी चीज़ में इनकी लड़ाई होती रहती है। अब बात करते हैं मुडल, मुगल ट्रेडिशंस ऑफ सक्सेशन की। Mughals थे वो फॉलो करते थे कोपार्सनरी इनहेरिटेंस को। अब इसका मतलब क्या है, देखो बहुत ही सिंपल सा मतलब है। ये जो टकले अंकल है ना, अगर आप जानते हो तो कमेंट करना इनका नाम क्या है, ठीक है। ये मेरे फेवरेट है टकले अंकल। अब ये जो टकले अंकल है ना, इनके दो बच्चे थे, चीनू और मीनू। चीनू और मीनू दो इनके बच्चे थे। टकले अंकल की डेथ हो जाती है, लेकिन टकले अंकल की डेथ होने से पहले इनके पास चार पेंसिल्स थी, फोर पेंसिल्स थी। अब ये बताओ मुझे कि चीनू और मीनू को कितनी कितनी पेंसिल मिलेंगी? अकॉर्डिंग टू कोपेरेंसी इनहेरिटेंस चीनू को मिलेंगी दो पेंसिल और मीनू को मिलेंगी दो पेंसिल, मतलब कि इक्वल डिवीजन हो गया। क्लियर है? तो ये वाला ट्रेडिशन फॉलो करते थे Mughals. मतलब जितनी भी जगह के ऊपर Mughals ने कब्जा जमाया है, मान लो अगर औरंगजेब की डेथ हुई और औरंगजेब के दो बच्चे हैं, तो जितनी भी जगह के ऊपर औरंगजेब ने कब्जा जमाया है वो सारी जगह आधी आधी बट जाएगी दोनों बच्चों के बीच में। Mughals का और रूलर्स के साथ कैसा रिलेशनशिप था? जो Mughals थे ना, इतने पावरफुल बनते जा रहे थे, हर किसी को हराते हुए जा रहे थे। तो कुछ रूलर्स ने क्या करा, Mughals के पास गए और बोला अरे आप तो बहुत पावरफुल है महाराज, हम आपको फॉलो करेंगे, प्लीज़ हमारे ऊपर हमला मत करना। तो उन्होंने वॉलेंटरली Mughals को ज्वाइन कर लिया। लेकिन कुछ ऐसे भी रूलर्स थे जो कि Mughals के पास नहीं गए, उन्होंने बोला हम नहीं डरते मुगल वुगल से। अब यहाँ पर जो Mughals थे ना, वो काफ़ी केयरफुली बैलेंस करते थे between defeating but not humiliating their opponent. इसका मतलब क्या था? अरे भैया इसका मतलब मैं बताता हूँ। पता है जब भी मेरे भाई के मैथ्स में कम नंबर आते हैं तो मैं उसे बड़ा ह्यूमिलिएट करता हूँ, बड़ा बेइज्जती करता हूँ उसकी, बोलता हूँ बस दस नंबर ही आए, तू तो बहुत नालायक है। बिल्कुल जो Mughals थे वो ह्यूमिलिएट नहीं करते थे अपने अपोनेंट्स को, अपने दुश्मनों को चिढ़ाया नहीं करते थे उन्हें हराने के बाद, या फिर उनकी बेइज्जती नहीं करा करते थे, जिसकी वजह से जो Mughals थे उनको और ज़्यादा राजा और जो चिफ्टेंस थे वो फॉलो करने लगे। वो सोचते थे कि जो Mughals हैं यार क्या फ़ायदा इनसे लड़ने में, ये तो वैसे ही इतने पावरफुल हैं और देखो बेइज्जती भी नहीं करते ये, जो इनसे हार मान लेता है उसकी, तो इससे बढ़िया इन्हें ज्वाइन ही कर लो। अब समझते हैं मानसाबदार्स और जागीरदार्स के बारे में। बहुत सारे ग्रुप्स थे ईरानीज के, इंडियन मुस्लिम्स के, अफगान्स के, राजपूत्स के, मराठास के, जो क्या चाहते थे कि हम Mughals को ज्वाइन कर लें, मुगल सर्विस को ज्वाइन कर लें। तो इन सबको मौका देते थे Mughals के, हाँ हमें ज्वाइन कर लो, लेकिन हम तुम्हें क्या बोलेंगे, मानसाबदार्स। क्या बोलेंगे, मानसाबदार्स। अब ये जो मानसाबदार्स थे ना, इन्हें एक जिम्मेदारी दी जाती थी। इनको बोला जाता था कि तुम्हें क्या करना है कि इतने इतने लोग अपनी मिलिट्री में हमेशा जंग के लिए तैयार रखने हैं। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी थी मानसाबदार्स की कि कुछ लोगों को तैयार रखना है हमेशा जंग के लिए, कैवलरी मैन या फिर सवार्स को तैयार रखना है। अब जो मानसाबदार थे, अब ये अपने लोगों को तैयार रखेंगे जंग के लिए, तो उन्हें खिलाना भी पड़ेगा, पानी भी पिलाना पड़ेगा, कपड़े भी दिलाने पड़ेंगे, ये सारी चीज़ें हैं। तो बहुत सारे इसमें पैसे खर्च होंगे। तो इनको पैसे यानी कि सैलरीज कौन देता था? तो सैलरी देते थे जागीर्स। अब ये जागीर्स कौन थे? जागीर्स वही सारे रूलर्स थे जो कि Mughals के अंडर काम किया करते थे, Mughals के अंडर रहा करते थे। तो आप देख रहे हो कि Mughals ने क्या करा था, अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने का क्या तरीका अपनाया था। मानसाबदार नाम के रोल्स लोगों को एनरोल कर लिया था, अपनी आर्मी में रख लिया था और उनको एक जिम्मेदारी दे दी थी कि इतने इतने लोग आर्मी के अंदर तुम्हारे हमेशा तैयार रहने चाहिए, इतने कैवलरी मैन रेडी रहने चाहिए। अब हम समझते हैं जब्त एंड जमींदार्स के बारे में। हम mughal empire के बारे में इतनी सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं कि इनकी आर्मी बहुत स्ट्रांग थी, सब लोगों के ऊपर ये रूल किए जा रहे थे, लेकिन इतना सारा पैसा कहाँ से आ रहा था इनके पास कि अपनी आर्मी को ये खिला पिला पा रहे थे? भैया मुझे तो ये लगता है ये जिन भी लोगों के ऊपर हमला करते होंगे उनके सारे पैसे, सोने, हीरे जवाहरात सबके ऊपर कब्जा जमा लेते होंगे, इसी तरीके से पैसा कमा रहे होंगे ये Mughals. मोटू लाल, कहीं हद तक तो तुम्हारा जवाब बिल्कुल सही है, लेकिन जो मेन सोर्स था जहां से ज़्यादा पैसा आया करता था इनके पास, वो था टैक्स। टैक्स ये किससे लिया करते थे? पीजेंट्स से। अब पीजेंट्स से टैक्स कलेक्ट करने का काम कौन करता था? तो वो करते थे जमींदार्स। जमींदार्स सारा टैक्स कलेक्ट करा करते थे और किसको दे दिया करते थे? Mughals को। लेकिन भैया किस पीजेंट से कितना टैक्स लेना है ये कैसे डिसाइड होता था? बिल्कुल, किस पीजेंट से कितना टैक्स लेना है इसके लिए एक सिस्टम था जो कि अकबर के रेवेन्यू मिनिस्टर तोदरमल ने बनाया था। अब तोदरमल ने क्या, क्या सिस्टम बनाया था? वो था जब्त का सिस्टम।
अब जब्त एक ऐसा रेवेन्यू सिस्टम था जिसके अंदर क्रॉप्स का सर्वे करा जाता था और उसके अकॉर्डिंग टैक्स लिया जाता था। मान लो अगर आप बहुत सारी जगह में खेती कर रहे हो तो आपको टैक्स भी ज़्यादा देना पड़ेगा, कम जगह में खेती कर रहे हो तो कम टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप टमाटर की खेती कर रहे हो और टमाटर में ज़्यादा प्रॉफिट होता है आपको तो ज़्यादा टैक्स देना है। अगर आप गेहूं की खेती कर रहे हो जिसमें कम प्रॉफिट होता है तो आपको कम टैक्स देना पड़ेगा। तो जब्त एक ऐसा सिस्टम बनाया था। अब हम पढ़ते हैं अकबर की पॉलिसीज के बारे में। अकबर ने तो बहुत पहले रूल करा था, तो अकबर के पॉलिसीज के बारे में पता कैसे चला? अबुल फैजल की हेल्प से। अबुल फैजल ने एक बुक लिखी थी जिसके अंदर उन्होंने बताया कि अकबर जो थे वो किस तरीके से रूल करते थे। अकबर किसी भी प्रोविंसेस मतलब किसी भी जगह को, किसी भी स्टेट को, किसी भी राज्य को छोटे-छोटे पीसेस के अंदर डिवाइड कर देते। जैसे कि अगर मैं मुंबई की बात करता हूँ आपसे, तो मुंबई पता है आपको किसका पार्ट है? महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र एक स्टेट है जिसके अंदर और भी बहुत सारे मुंबई जैसी जगहें हैं। अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी के अंदर क्या है? आगरा भी है, लखनऊ भी है, बहुत सारी जगहें हैं। तो हमने यूपी को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। इसी तरीके से अकबर भी छोटे-छोटे पार्ट्स में किसी भी प्रोविंसेस, किसी भी राज्य को डिवाइड कर देता था। उसके बाद वहां पर अकबर एक सूबेदार को डिसाइड करता था कि सूबेदार कौन होगा जो कि सारी चीज़ों का ध्यान रखेगा उस जगह पे। पॉलिटिकल मतलब कि अगर किसी लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो उस चीज़ को कोई और राजा अटैक करने की तो नहीं सोच रहा उस जगह पे, ये सारी चीज़ों का ध्यान कौन रखेगा? सूबेदार। और मिलिट्री के फंक्शंस को भी ध्यान रखेगा, मतलब मिलिट्री अच्छे से काम कर रही है या नहीं कर रही है, मिलिट्री को खाने पीने की चीज़ें मिल रही है या नहीं मिल रही है, ये सारी चीज़ सूबेदार देखेगा। हर एक प्रोविंसेस का एक फाइनेंशियल ऑफिसर हुआ करता था जिसे दीवान बोला करते थे। इंग्लिश में फाइनेंशियल ऑफिसर और हिंदी में दीवान। For the maintenance of peace, peace को मेंटेन करने के लिए in his province the subedar was supported by other officers. जितने भी और ऑफिसर्स हुआ करते थे वो किसका सपोर्ट करते थे? सूबेदार का सपोर्ट करते थे, सूबेदार की बात को माना करते थे। अकबर ने एक और आइडिया की शुरुआत करी थी जिसे बोला गया था शुल ए कुल, जिसका मतलब था यूनिवर्सल पीस। इसके इस आइडिया के अकॉर्डिंग कोई भी पर्सन किसी भी रिलीजन का हो उसको डिस्क्रिमिनेट नहीं करा जाएगा, डिफरेंशिएट नहीं करा जाएगा। अब आपको पता है कि जो अकबर था या फिर जो Mughals थे वो मुस्लिम थे, तो ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ मुस्लिम लोगों की ही मदद करी जा रही है। अगर कोई हिंदू है तो उसकी भी मदद करो, कोई सिख है तो उसकी भी मदद करो, कोई क्रिश्चियन है उसकी भी मदद करो। तो धर्म को मैटर में नहीं रखना, ये चीज़ अकबर ने बोली और सबकी मदद करनी है।
जो अकबर का तरीका था इसी तरीके को, जो ये यूनिवर्सल पीस वाला तरीका था, इसी तरीके को फॉलो करा जहांगीर ने भी और शाहजहां ने। Mughal empire in the seventeen century and after. अब हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से अकबर जो थे काफ़ी इन्फ्लुएंशियल लीडर थे। इनके बाद कौन आए थे? इनके बाद आए थे अकबर के बाद जहांगीर, और जहांगीर के बाद कौन आए थे? जहांगीर के बाद आए थे शाहजहां, उसके बाद औरंगज़ेब, जो कि लगभग एक तरीके से लास्ट ही रूलर्स थे। अब देखो अकबर के समय में कैसा रहा था, जो एडमिनिस्ट्रेटिव और जो मिलिट्री एफिशिएंसी थी mughal empire की, मतलब बहुत अच्छे से जो ये जंग लड़ते जा रहे थे और जीतते जा रहे थे, इसकी वजह से पैसे वाइज मतलब कि इकोनॉमिक और कॉमर्शियल प्रॉस्पेरिटी थी वो बढ़ती जा रही थी। mughal empire अमीर भी होता जा रहा था और इनका नाम भी होता जा रहा था, ज़मीन भी जितनी ज़्यादा ज़मीन पे कब्जा जमाते जा रहे थे। जो मुगल एम्परर थे वो इस चीज़ का ध्यान रखते थे कि जो मानसाबदार है वो अब अच्छे से सारे लोगों का ध्यान रखे। तो जो मानसाबदार थे वो क्या करते थे, बहुत सारा पैसा स्पेंड करते थे ऑन सैलरीज एंड गुड्स, मतलब कि सामान खरीदते थे बहुत सारे पैसे का, और क्या करते थे, सैलरी दिया करते थे जो भी लोग काम करते थे उन्हें। तो इस सामान को खरीदने की वजह से जितने भी आर्टिशियंस थे, मतलब जो भी आर्ट वगैरह पेंटिंग वगैरह बनाते थे, मूर्ति वगैरह बनाते थे, या फिर जो पीजेंट्स हुआ करते थे, वो बड़े खुश रहते थे क्योंकि उनके सामान को बहुत जल्दी जल्दी ये मानसाबदार खरीदते रहते थे। लेट सेवनटीन सेंचुरी के अंदर जो इनॉर्मस वेल्थ, मतलब कि बहुत सारा जो पैसा और रिसोर्सेज Mughals के पास आए थे, वो Mughals मतलब कि जो राजा थे, मेन वाले जो एम्परर थे, वो तो हर चीज़ का ध्यान रखेंगे नहीं, तो उन्होंने मुगल एलिट्स को भी दे रखी थी, जिसकी वजह से जो मुगल एलिट थे वो extremely powerful group of people बन गए। मतलब Mughals के जो नीचे काम करने वाले लोग हो गए या फिर Mughals के ही कुछ रिलेटेड लोग हो गए, उनको भी उन्होंने कुछ जिम्मेदारी दे रखी थी कि तुम ये काम संभाल लो। जो एम्परर था वो तो खुद सारा पैसा वैसे का ध्यान रखेगा नहीं, तो जो मुगल एलिट थे वो भी काफ़ी पावरफुल होते जा रहे थे। As the authority of Mughal emperor, जैसे देखते ही देखते मुगल एम्परर की जो अथॉरिटी थी, मतलब जहाँ जहाँ पर मुगल एम्परर ने कब्जा करा हुआ था उनकी कम होती जा रही थी अथॉरिटी। वहीं पर जो भी उनके सर्वेंट्स थे, नौकर थे, वो काफ़ी पावरफुल थे, पावरफुल बनते जा रहे थे। क्यों पावरफुल बनते जा रहे थे? क्योंकि वो पैसा वैसा अपना संभाल के रखते थे और बहुत ध्यान से वो चला करते थे। तो जो राजा था, एम्परर था, उसकी पावर तो कम हो रही थी, लेकिन जो सर्वेंट्स थे वो पावरफुल होते जा रहे थे। एटीन सेंचुरी में ये देखा गया कि जो प्रोविंसेस हैं, जैसे कि हैदराबाद, अवध, जो ये राज्य हैं हैदराबाद और अवध के, यहाँ पर यहाँ के जो भी लोग इनके अंडर काम करा करते थे Mughals के, उन्होंने अपने आप को क्या डिक्लेयर कर दिया, इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल आइडेंटिटीज अपने आप को डिक्लेयर कर दिया कि अब हम किसी के भी अंडर काम नहीं करेंगे। यहीं पर जो हमारा चैप्टर है वो फिनिश होता है। आप सबके लिए एक होमवर्क का क्वेश्चन है, who are जमींदार, जमींदार कौन है? अगर आपको इस चैप्टर के Notes चाहिए, Sample Paper चाहिए या ShoutOut चाहिए, क्या करना है? Subscribe करना है, उसके साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके मेंबर बनना है। Thanks for watching. Like ज़रूर करना वीडियो को, Subscribe ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ Share ज़रूर करना। ये तीनों चीज़ें फटाफट करनी है, नहीं तो देखो मैं आगे और वीडियोस कैसे बना पाऊंगा आप लोगों के लिए। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के Notes, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। Subscribe के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं।